भीश्म साहने जी की कहानी चीफ की दावत आज मिस्टर शामनात के खर चीफ की दावत थी शामनात और उनकी धर्म पत्नी को पसीना पोशने की फुर्सत न थी पत्नी ड्रसिंग गाउन पहने उलजेवे बालों को बनाए मुपर फैली हुई सुर्खी और पाउडर को मले और मिस्टर शामनात सिगरेट पर सिगरेट फूंकते हुए चीजों की फेहरिस्त हात में थामे एक कमरे से दूसरे कमरे में आ जा रहे थे आखिर पाँच बश्ते बश्ते तयारी मुकमल होने लगी कुर्सिया, मेज, तिपाईया, नैपकिन, फूल सब बरांदे में पहुँशने लगे ड्रिंक का इंतजाम बैठक में कर दिया गया अब घर का फालतु सामान अलमारियों के पीछे और पलंगों के नीचे छिपाया जाने लगा तभी शामनात के सामने सहसा एक अडचन खड़ी हो गई मा का क्या होगा? इस बात की और ना उनका और ना उनकी कुशल ग्रहनी का ध्यान गया था मिस्टर शामनात श्रीमती की और घोर कर अंग्रेजी में बोले मा का क्या होगा? श्रीमती काम करते करते ठहर गई और थोड़ी देर तक सोचने के बाद बोली इन्हें पिछवाड़े इनकी सहली के घर भेज़ दो राद भर बेशक वहीं रहें कर ला जाएं शामनाथ सिगरेट मुँ में रखे, सिकुडी आँखों से श्रीमती के चहरे की और देखते हुए पल भर सोचते रहे फिर सिर उठा कर बोले, नहीं मैं नहीं चाहता कि उस बुढिया का आना जाना यहां फिर से शुरू हो पहले ही बड़ी मुश्क्ली से बंद किया था इससे पहले ही अपने काम से निबट ले, सुझाव ठीक था, दोनों को पसंद आया मगर, मगर फिर सहसा श्रीमती बोल उठी, जो वह सो गई और नीम में खराटे लेने लगी तो साथ ही तो बरांदा है जहां लोग खाना खाएंगे तो इन्हें कह देंगे कि अंदर से दर्वासा बंद कर ले, मैं बाहर से ताला लगा दूंगा या मां को कह देता हूं कि अंदर आकर सोई नहीं, बैठी रहें, और क्या और जो सो गई तो डिनर का क्या मालूम कब तक चले ग्यारा ग्यारा बजे तक तो तुम ड्रिंक ही करते रहते हो शामनात कुछ खीज उठे हाथ जटकते वे बोले अच्छी भली ये भाई के पास जा रही थी तुमने यूही खुद भली बनने के लिए बीच में टांग अड़ा दी वा तुम मा और बेटे की बातों में मैं क्यों बुरी बनू तुम जानो और वह जाने मिस्टर शामनात चुप रहे यह मौका बहस का न था समस्या का हल ढूनने का था उन्होंने घूर कर मा की कोट्री की और देखा कोट्री का दर्वाजा बरांदे में खुलता था बरांदे की और देखते वे जट से बोले मैंने सोच लिया है और मा की कोट्री के बाहर जा खड़े हुए मा दिवार के साथ एक चौकी पर बैठी दुपटे में मूँ सिर लपेटे माला जप रही थी सुबह से तयारी होती देखते हुए मा का भी दिल धड़क रहा था बेटे के दफ्तर का बड़ा साहब घर परा रहा है सारा काम ठीक से चल जाए मा, मा आज तुम खाना जल्दी खा लेना मैमा लोग साड़े साथ बजे आ जाएंगे मा ने धीरे से मूँ पर से दुपटा हटाया और बेटे को देखते वे कहा आज मुझे खाना नहीं खाना है बेटा तुम तो जानते हो मा समशली बने तो मैं कुछ नहीं खाती जैसे भी हो अपने काम से जल्दी निपट लेना अच्छा बेटा और मा हम लोग पहले बैठक में बैठेंगे उतनी देर तुम यहां बरांदे में बैठना फिर जब हम यहां आ जाएं तो गुसल खाने के रास्ते बैठक में चली जाना मा अवाक बेटे का चहरा देखने लगी फिर धीरे से बोली अच्छा बेटा और मा आज जल्दी सो नहीं जाना तुम्हारे खर्राटों की आवास दूर तक जाती है मा लजजित सी आवास में बोली क्या करूं बेटा मेरे बस की बात नहीं है जब से बीमारी से उठी हूँ नाक से सांस नहीं ले सकती मिस्टर शामनात ने इंतजाम तो कर दिया फिर भी उनकी उधेड बुन खत्म नहीं हुई जो चीफ अचानक उधर को आया तो आट दस महमान होंगे देशी अफसर उनकी स्तरिया होंगी कोई भी गुसल खाने की तरफ जा सकता है शोब और क्रोध में चुंजलाने लगे एक कुरसी को उठा कर बरांदे में कोट्री के बाहर रखते वे बोले आओ मा इस पर जड़ा बैठो तो मा माला संभालती पल्ला ठीक करती उठी और धीरे से कुरसी पर आकर बैठ गई यू नहीं मा तांगें उपर चड़ा कर नहीं बैठते यह खाट नहीं है मा ने तांगें नीचे उतार ले और खुदा के वास्ते नंगे पाउ नहीं घुमना नहीं वह खडाओं पहन कर सामने आना किसी दिन तुमारी यह खडाओं उठा कर मैं बाहर फेंग दूँगा मा चुप रही कपड़े कौन से पहनोगी मा जो है वही पहनोगी बेटा जो कहो पहन लू मिस्टर शामनात सिगरेट मू में रखे फिर अद्खुली आँखों से मा की ओद देखने लगे खूंटिया कमरों में कहां लगाई जाएं कालीन कहां पर बिच्छे किस रंग के परदे लगाए जाएं श्रीमती कौन सी साडी पहने मेज किस साइस की हो शामनात को चिंता थी कि अगर चीफ का साक्षातकार मा से हो गया तो कहीं लज्जित नहीं होना पड़े मा को सिर से पाउं तक देखते हुए बोले तुम कमीज और सफेद सल्वार पहन लो मा पहन के आओ तो ज़रा देखूं मा धीरे से उठी और अपनी कोट्री में कपड़े पहनने चली गई यह मा का जहमेला ही रहेगा उन्होंने फिर अंग्रेजी में अपनी स्त्री से कहा कोई ढंकी बात हो तो भी कोई कहे कहीं कोई उल्टी सीदी बात हो गई चीफ को बुरा लगा तो सारा मजा जाता रहेगा मा सफेद कमीज और सफेद सल्वार पहन कर बाहर निकली छोटा सा कद सफेद कपडों में लिप्टा छोटा सा दुपला शरीर दुंदली आखीं केवल सिर के आधे जड़े हुए बाल पल्ले की ओट में छिप आए थे पहले से कुछी कम कुरूप नजर आ रही थी चलो ठीक है कोई चूडिया उडिया हो तो वह भी पहन लो कोई हर्ज नहीं चूडिया कहां से लाओं बेटा तुम तो जानते हो सब जेवर तुम्हारी पढ़ाई में बिग गए यह वाक्य शामनात को तीर की तरह लगा तुनक कर बोले यह कौन सा राक छेड़ दिया मा सीधा कैदो नहीं है जेवर बस इससे पढ़ाई वड़ाई का क्या तालूक है जो जेवर बिगा तो कुछ बनकर ही आया हूं निरार लंडूरा तो नहीं लोटाया जितना दिया था उससे दुगना ले लेना मेरी जीब जलजाय बेटा तुमसे जेवर लोंगी मेरे मूसे योही निकल गया जीमती कब की अपने काम पज़ा चुकी थी शामनात जाते हुए एक बार फिर मा को हिदायत करते गए मा रोज की तरग गुमसुम बनकर नहीं बैठी रहना अगर साहब इधर आ निकले और कोई बात पूछे तो ठीक तरसे बात का जवाब देना मैं न पढ़ी न लिखी बेटा मैं क्या बात करूँगी तुम कह देना मा अनपढ है कुछ जानती समस्ती नहीं तो वह नहीं पूछेगा साथ बस्ते बस्ते मा का दिल धक धक करने लगा अगर चीफ सामने आ गया और उसने कुछ पूछा तो वह क्या जवाब देगी अंग्रेश को तो दूर से ही देख कर घबरा उठती थी यह तो अमरीकी है ना मालूम क्या पूछे मैं क्या कहूंगी उनका जी चाहा कि चुप चाप पिछवाडे विथवा सहेली के घर चली जाए मगर बेटे के हुक मुकू कैसे टाल सकती थी चुप चाप कुरसी पर टांगे लटकाए वहीं बैठी रही एक काम्याब पाटी वह है जिसमें ड्रिंक काम्याबी से चल जाए शामनात की पाटी सफलता के शिखर चूमने लगी वारतालाब उसी रौ में बह रहा था जिस रौ में गिलास भरे जा रहे थे कहीं कोई रुकावट न थी, कोई अच्चन न थी बॉस को विस्की पसंद आई थी मेम साब को परदे पसंद आये थे सोफा कवर का डिसाइन पसंद आया था कमरे की सजावट पसंद आई थी इससे बढ़कर क्या चाहिए साहब तो ड्रिंक के दूसरे दौर में ही चुटकले और कहानिया कहने लग गए थे दफ्तर में जो रौब रखते थे यहाँ पर उतने ही दोस्त परवर हो रहे थे और उनकी स्तरी काला गाउन पहने गले में सफेद मोतियों का हार पहने और पाउडर की महक से ओथ प्रोथ कमरे में बैठी सभी देवी स्तरीयों की आराधना का केंदर बनी हुई थी बात बात पर हस्ती, सिर हिलाती और शामनात की स्तरी से तो ऐसे बातें कर रही थी जैसे उनकी पुरानी सहेली हुँ और इसी रौ में पीते पिलाते साड़े दस बज गए वक्त गुजरते पता ही न चला आखिर सब लोग अपने अपने गिलासों में से आखिरी घूट पी कर खाना खाने के लिए उठे और बैठक से बाहर चल दिये आगे आगे शामनात रास्ता दिखाते हुए पीछे पीछे चीफ और दुसरे महमान बरांदे में पहुँचते ही शामनात सहसा चिटक गए जो दृष्य उन्होंने देखा उससे उनकी तांगे लड़ खड़ा गई और एक ही पल में सारा नशा हिरन होने लगा बरांदे में एन कोट्री के बाहर मा अपनी कुर्सी पर जोंकी त्यों बैठी थी मगर दोनों हाथ बगल की सीट पर रखे वे और सिर दाएं से बाएं और बाएं से दाएं जूल रहा था और मू में से लगातार गहरे खराटों की आवास आ रही थी जब सिर कुछ देर के लिए टेडा होकर एक तरफ को थम जाता तो खराटे और भी गहरे हो उटते और फिर जटके से नीद तूटती तो सिर फिर दाएं से बाएं जूलने लगता पल्ला सिर पर से खिसक आया था और मा के जरे हुए बाल आधे गंजे सिर पर अस्त व्यस्त बिखर रहे थी देखते ही शामनात कृद्ध उठे जी चाहा कि मा को धक्का देकर उठा दे और उन्हें कोठरी में धकेल दे लेकिन यह करना संभव न था चीफ और बाकी मैमान पास खड़े थे मा को देखते ही देशी अफसरों की कुछ त्रियां हस दी कि इतने में चीफ ने धीरे से कहा पूर डियर मा हट बड़ा के उठ पैटी सामने खड़े इतने लोगों को देख कर ऐसी घबराई की कुछ कहते न बना जट से पल्ला सिर पर रखती हुई खड़ी हो गई और जमीन को देखने लगी उनके पाउं लट खड़ाने लगे और हातों की उंगलियां थर-थर कांपने लगी मा तुम जाके सो जाओ तुम क्यों इतनी देर तक जाग रही थी और खिसियाई हुई नजरों से शामनाथ चीफ की और देखने लगे चीफ के चेहरे पर मुस्कुराहट थी वह वहीं खड़े खड़े बोले नमस्ते माने जिजगते हुए अपने में सिमटते हुए दोनों हाथ जोड़े मगर एक हाथ दुपटे के अंदर माला को पकड़े हुए था बाहर ठीक तरसे नमस्ते भी न कर पाई शामनाथ इस पर भी खिन न हो उठे इतने में चीफ ने अपना दाया हाथ हाथ मिलाने के लिए मा के आगे किया मा और भी घबरा उठी मा हाथ मिलाओ पर हाथ कैसे मिलाती दाये हाथ में तो माला थी घबराहट में मा ने बाया हाथ ही साहत के दाये हाथ में रख दिया शामनाथ दिल ही दिल में जल उठे देशी अफसरों की स्त्रियां खिल खिला कर हस पड़ी यू नहीं मा तुम तो जानती हो दाया हाथ मिलाया जाता है दाया हाथ मिलाओ मगर तब तक चीफ मा का बाया हाथ ही बार बार हिला कर कह रहे थे How do you do? कहो मा मैं ठीक हूँ, कहरेट से हूँ मा कुछ बढ़ बढ़ाई मा कहती है मैं ठीक हूँ कहो मा, how do you do? मा धीरे से सकुचाते हुए बोली How do do? एक बार फिर कह कहा उठा वातावरन हलका होने लगा साहब ने स्तिथी संभाल ली थी लोग हसने चहकने लगे थे शामनात के मन का भार कुछ कुछ कम होने लगा था साहब अपने हाथ में मा का हाथ अब भी पकड़े हुए थे और मा सिकुडी जा रही थी साहब के मुँ से शराब की बद्बू आ रही थी शामनात अंग्रेजी में बोले मेरी मा गाउं की रहने वाली है उमर भर गाउं में रही है इसलिए आपसे लजाती है साहब इस पर खुश नजर आए बोले सच मुझे गाउं के लोग बहुत पसंद है तब तो तुमारी मा गाउं के गीत नाच भी जानती होंगी चीफ खुशी से सिर्ह लाते वे मा को टक्टकी बांधे देखने लगे मा साहब कहते हैं कोई गाना सुनाओ कोई पुराना गीत तुम्हें तो कितने ही याद होंगे मा धीरे से बोली मैं क्या गाउंगी बेटा मैंने कब गाया है वा मा मैमान का कहा भी कोई टालता है साहब ने इतना रीज से कहा है नहीं गाउगी तो साहब बुरा मानेंगे मैं क्या गाउं बेटा मुझे क्या आता है वा कोई बड़िया टपे सुना दो दो पत्तर अनारे दे देसी अफसर उनकी स्त्रियों ने इस सुझाव पर तालिया पेटी मा कभी दीन दृष्टी से बेटे के चहरे को देखती कभी पास खड़ी बहु के चहरे को इतने में बेटे ने गंभीर आदेश भरे लिहास में कहा मा इसके बाद हा या ना सवाल ही न उटता था मा बैठ गई और शीन, दुर्बल, लरस्ती आवास में एक पुराणा गीत गाने लगी देशी स्त्रियां खिलखला के हस उठी तीन पंक्तियां गा के माचुप हो गई बरांदा तालियों से गोंज उठा साहब तालियां पेटना बंध ही न करते थे शामनात की खीज प्रसनता और गर्व में उठी थी मा ने पार्टी में नया रंग भर दिया था तालियां थमने पर साहब बुले पंजाब के गाउं की दस्तकारी क्या है शामनात खुशी में जूम रहे थे बुले ओ बहुत कुछ साहब मैं आपको एक सेट उन चीजों का भेंट करूँगा आप देख कर खुश होंगे मगर साहब ने सिरह लाकर अंग्रेजी में फिर पूछा नहीं मैं दुकानों की चीज नहीं मांगता पंजाबियों के घरों में क्या बनता है औरतें खुद क्या बनाती है शामनाथ कुछ सोचते वे बोले लड़किया गुडिया बनाती है और फुलकारिया बनाती है फुलकारी क्या शामनाथ फुलकारी का मतलब समझाने की असफल चेश्टा करने के बाद मा को बोले क्यों मा कोई पुरानी फुलकारी घर में है मा चुपचाप अंदर गई और अपनी पुरानी फुलकारी उठा लाई साहब बड़ी रुची से फुलकारी देखने लगे पुरानी फुलकारी थी जगा जगा से उसके तांगे तूट रहे थे साहब की रुची को देख कर शामनात बोले यह फटी होई है साहब मैं आपको नई बनवा दूँगा मा बना देंगी मा साहब को फुलकारी बहुत पसंद है इन्हें ऐसे ही एक फुलकारी बना दोगी न मा चुप रही फिर डरते डरते धीरे से बोले अब मेरी नजर कहा है बेटा बूढी आखें क्या देखेंगी मगर मा का वाक के बीच में ही तोड़ते वे शामनात साहब को बोले वह जरूर बना देंगी आप उसे देख कर खुश होंगे साहब ने सिर हिलाया धन्यवात किया और हलके हलकी घूमते हुए खाने की मेच की और बढ़ गए बाकी मेमान उनके पीछे पीछे हो लिए जब मेमान बैट गए और मा पर से सबकी आँखें हट गई तो मा धीरे से कुर्सी पर से उठी और सबसे नजरें बचा अपनी कोठरी में चली गई मगर कोठरी में बैटने की देर थी की आँखों में चल चल आँसो बहने लगे वह दुपटे से बार बार उन्हें पोँचती पर वे बार बार उमड आते जैसे बरसों का बांध तोड़ कर उमड आये हूँ मा ने बहुतेरा दिल को समझाया हाथ जोड़े भगवान का नाम लिया बेटे के चिरायू होने की प्रार्थना की बार बार आँखें बन की मगर आँसू बरसात के पानी की तरफ जैसे थमने में ही नहीं थे आधी रात का वक्त होगा मेहमान खाना खाकर एक केक करके जा चुके थे मा दिवार से सट कर बैठी आँखें फाडे देखे जा रही थी घर के वातावरन में तनाव धीला पड़ चुका था मुहले की निस्तब्दता शामनात के घर भी चा गई केवल रसोई में प्लेटों के खनकने की आवास आ रही थी तभी सहसा मा की कोट्री का दर्वासा जोर से खटकने लगा मा दर्वासा खोलो मा का दिल बैठ गया हट बड़ा कर उठ पैठी क्या मुझसे फिर कोई भूल हो गई मा कितनी देर से अपने आपको रोक रही थी कि क्यों उन्हें नीन्द आ गई क्यों वह उन्गने लगी क्या बेटे ने अभी तक शमा नहीं किया मा उठी और कामते हातों से दर्वासा खोल दिया दर्वासा खुलते ही शामनाद जूमते हुए आगे बढ़ाए और मा को आलिंगन में भर लिया ओ अम्मी ओ अम्मी तुमने तो आज रंग ला दिया साहब तुमसे इतना खुशुआ की क्या कहूं ओ अम्मी अम्मी मा की छोटी सी काया सिमट कर बेटे के आलिंगन में छिप गई मा की आखों में फिर आशु आ गए उन्हें पोँच कर वह धीरे से बोली बेटा तुम मुझे हरित्वार भेश दो मैं कपसे कह रहे हूं शामनात का जूमना सैसा बंध हो गया और उनकी पेशानी पर फिर तनाव के बल पढ़ने लगे उनकी बाहें मा के उपर से हट आई क्या कहा मा यह कौन सा राख तुमने फिर छेड दिया शामनात का क्रोध बढ़ने लगा था बोलते गए तुम मुझे बदनाम करना चाती हो ताकि दुनिया कहे कि बेटा मा को अपने पास नहीं रख सकता नहीं बेटा अब तुम अपनी बहु के साथ जैसा मन चाहे रहो मैंने अपना खा पहन लिया अब यहां क्या करूंगी कुछ दिन जिंदगानी के बाकी है बगवान का नाम लूँगी तुम मुझे हरिद्वार भेज दो तुम चली जाओगी तो फुलकारी कौन बनाएगा साहब से तुम्हारे सामने ही फुलकारी देने का इकरार किया है मेरी आँखे अप नहीं है बेटा जो फुलकारी बना सकूँ तुम कहीं और से बनवा लो बनी बनाई ले लो मा तुम मुझे धोका दे के यूँ चली जाओगी मेरा बनता काम बिगाड़ोगी जानती नहीं साहब खुश होगा तो मुझे तरक्की मिलेगी मा चुप हो गई फिर बेटे के मूँ के और देखते हुई बोली क्या तेरी तरक्की होगी क्या साहब तेरी तरक्की करेगा क्या उसने कुछ कहा है कहा नहीं मगर देखती नहीं कितना खुश हो गया है कहता था जब तेरी मा फुलकारी बनाना शुरू करेंगी तो मैं देखने आऊंगा कि कैसे बनाती है जो साहब खुश हो गया तो मुझे इससे बड़ी नौकरी भी मिल सकती है मैं बड़ा अफसर बन सकता हूँ मा के चेहरे का रंग बदलने लगा धीरे धीरे जुर्यों भरा मो खिलने लगा आखों में हलकी हलकी चमक आने पर बोली तो तेरी तरक्की होगी बेटा तरक्की यूँ ही हो जाएगी साहब को खुश रखूंगा तो कुछ करेगा तो मैं बना दूँगी बेटा जैसे बन पड़ेगा बना दूंगी और मां दिल ही दिल में फिर बेटे के उज्वल भविश्य की कामनाई करने लगी और मिस्टर शामनाथ अब सो मां कहते हुए तनिक लड़ खडाते हुए अपने कमरे की और घूम गए